नमस्कार, प्रणाम, good morning. Information with PK पर सभी सहारा पीड़ित जमाकर्ताओं व सम्मानित कार्यकर्ताओं का हार्दिक स्वागत है, वंदन अभिनंदन है। दोस्तों, यदि आप सहारा के जमाकर्ता हैं तो आपके लिए सहारा पोर्टल से लगातार बड़ी से बड़ी खुशखबरी भरी खबर निकलकर आ रही है। तो हम आप सभी को लाइव प्रूफ दिखाएँगे, सहारा पोर्टल से लोगों का भुगतान होना शुरू हो गया है और पूरा का पूरा भुगतान हो रहा है। कितना पूरा का पूरा? पचास हज़ार तक का भुगतान स्टार्ट किया गया है, यानी पचास हज़ार तक का भुगतान एक बार में हो रहा है। एक लोगों का तेईस हज़ार रुपया भुगतान था तो उन लोगों का भुगतान हुआ है। आप सभी को इसी वीडियो में लाइव दिखाएँगे, तीन लोगों का लाइव प्रूफ इस वीडियो में दिखाएँगे कि किसका किसका भुगतान सहारा पोर्टल से होना स्टार्ट हो गया है। यदि आपका भी पैसा सहारा में फंसा हुआ है और डेफिशिएंसी भी है, उनका डेफिशिएंसी भी था, अब डेफिशिएंसी से भी मतलब हट चुका है, तो आपका अगर पैसा जमा है तो आप लोग इस वीडियो को अवश्य देखिएगा। लाइव प्रूफ आप सभी को दिखाएँगे, तीन लोगों का स्टेटमेंट दिखाएँगे कि किन लोगों का पैसा आया हुआ है पोर्टल के माध्यम से। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को काट पीट के नहीं देखना है। लाइव आप सभी को अभी दिखाएँगे कि किन लोगों का भुगतान पोर्टल के माध्यम से हुआ है। तो हम आपका कीमती समय न वेस्ट करते हुए सीधे टॉपिक पर चलते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों,
सबसे पहले आप लोग हम दिखा देते हैं कि वो क्रेडिट जो कि कल के डेट में हुआ है, आप लोग देख सकते हैं छः पच्चीस में कल के डेट में इनका भुगतान आया हुआ है। आर एस तेईस हज़ार रुपया है इनका credit to Airtel payment bank and account against credit number. मतलब आप लोग जानते ही होंगे कि एयरटेल पेमेंट बैंक में भी बहुत सारे लोगों का जो पहला डीबीटी अकाउंट था ऑटोमेटिक ले रहा था, तो इनका एयरटेल पेमेंट बैंक ही था जो इनका टोटल तेईस हज़ार रुपया की राशि आ चुकी है। तो चलिए इनका हम क्लेम दिखाते हैं कितना की राशि थी और कितना इनका भुगतान प्राप्ति हुआ है। तो देखिए यहाँ पर इनका हम स्क्रीनशॉट भी उन्होंने हमको शेयर किया है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि देखिए यहाँ पर यहाँ पर दस दस दो हज़ार तेईस के डेट में इनको पहला किस्त मिला था दस हज़ार रुपये की राशि। ये तेईस हज़ार रुपये इनकी सेकेंड किस्त की राशि मिली थी। टोटल अमाउंट आप लोग देख सकते हैं, अमाउंट तैंतीस हज़ार रुपया क्लेम प्रोसेस था, जिसमें कि इनको दस दस दो हज़ार तेईस को ही, मतलब आज से एक साल पहले इनको दस हज़ार रुपये की राशि भेज दी गई थी। और इनका जो है कि, और आप लोग यहाँ पर नीचे देख सकते हैं कि यहाँ पर इनका सेकेंड किस्त जो था यहाँ पर दिखाया जाता है पेमेंट एलिजिबल सत्रह हज़ार, पेमेंट एलिजिबल सोलह हज़ार। मैं टोटल इनका तैंतीस हज़ार रुपया दिखा रहा था, जिसमें दस हज़ार आप लोग पहले दिखा दिए कि इनका बैक डेट में आ चुका था, और तेईस हज़ार रुपया जो शेष राशि थी यहाँ पर इनका सेकेंड किस्त के रूप में जो है कि भेज दिया गया है। मतलब सेकेंड किस्त की राशि जिनका पचास हज़ार वाला पोर्टल पे दिखा रहा था, जो हम वीडियो भी दिखाए थे कि पचास हज़ार तक राशि भुगतान किया जा रहा है, तो यहाँ पर प्रूफ मिल चुका है। जिनका पहला किस्त भी अगर मिलेगा अगर, तो उनको पचास हज़ार तक भुगतान राशि मिलेगी, और आपकी शेष मूलधन के हम बात सिर्फ कर रहे हैं, ये नहीं कि मिश्रधन भी जोड़ा जा रहा है, इसमें सिर्फ मूलधन की बात किया गया है, मूलधन ही पचास हज़ार तक दिया जा रहा है। तो इनका टोटल तैंतीस हज़ार था, तैंतीस हज़ार में इनको दस हज़ार पहले मिल चुका था और इनका जो शेष राशि तैंतीस हज़ार में थी वहाँ पर पेमेंट इलिजिबल दिखा गया, इनका तैंतीस हज़ार रुपये में से तेईस हज़ार रुपये जैसे अभी हम दिखाएं, इनका तेईस हज़ार टोटल भुगतान कर दिया गया, मैं मूलधन इनको टोटल भुगतान दिया जा रहा है। अब इनका हम बता देते हैं कि इनका जो था कि जब अपना सी एन आर नंबर डाल रहे थे तो यहाँ पर देखिए इनका दिखाया आ रहा था रिसबमिशन में, जब रिसबमिशन में इनका दिखाया आ रहा था तो स्क्रूटनी इन प्रोग्रेस, अगर आपका भी इस तरह का लिखा हुआ आ रहा है रेड कलर में रिसबमिशन पोर्टल पर जाने के बाद आप लोग जरूर जाकर चेक करें तो आपका मतलब भुगतान प्रगति पर है, बहुत जल्द भुगतान मिलने वाला है। हालांकि बहुत सारे लोगों का ऐसा अभी हमको लग रहा है बीस दिनों से भी दिखा रहा है, इनका भी खुद बोल रहे थे कि मेरा एक महीना पहले से इस तरह का लिखा हुआ आ रहा था रेड कलर में स्क्रूटनी इन प्रोग्रेस, अब जाकर इनका कल के डेट में पैसा आ चुका है। अब चलिए हम एक तो जमाकर्ता का आप लोग प्रूफ दिखा दिए जिनका तेईस हज़ार भुगतान आया सेकंड किस्त के रूप में। एक और जमाकर्ता का हम आप लोगों को दिखा देते हैं, ये देखिए इनका पेमेंट टोटल क्लेम अमाउंट पंद्रह हज़ार रुपया दिखा रहा था। पंद्रह हज़ार रुपये में आप लोग यहाँ पर हम दिखा देते हैं कि चार दस दो हज़ार तेईस में इनको भी एक साल पहले दस हज़ार की राशि मिली थी और पंद्रह नौ दो हज़ार चौबीस देखिए ये पंद्रह तारीख के डेट में मतलब दो दिन पहले इनका और जो बाकी राशि थी पाँच हज़ार रुपया इनको भी पंद्रह हज़ार टोटल भुगतान कर दिया गया है। मतलब अब टोटल भुगतान किया जा रहा है आपका सक्सेस क्लेम अमाउंट का। आप देखिए यहाँ पर हम एक तीसरा जमाकर्ता का आप लोगों को दिखा रहे हैं, इनका टोटल आप लोग देख सकते हैं छः क्लेम है। छः क्लेम में देखिए इनका ए, ए, जो है कि पाँच नंबर छः नंबर में membership not uploaded by society था और membership not uploaded by society. हम ये दो क्लेम कहीं बारे में चर्चा इसलिए कर रहे हैं कि आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा। इसी दोनों क्लेम का हम आप लोग को लाइव पोर्टल पर लॉगिन करके इनका दिखाने वाले हैं कि इनका दोनों डिफिशियंसी जो थी इस क्लेम का लास्ट का देखिए आप 315 और एक 314 है। ये सर्टिफिकेट नंबर आप लोग देख लीजिएगा, एक 314 और 315 नंबर आप लोग देख सकते हैं कि।
सहारा बंधु, जैसा कि वीडियो क्लिप को देख लिया होगा, स्पष्ट हो गया कि सहारा पोर्टल के माध्यम से भुगतान स्टार्ट हो गया है। लेकिन हाँ, मैं मानता हूँ आपका भुगतान नहीं हुआ होगा और आप गुस्से में होंगे क्योंकि कुछ ही लोगों का भुगतान हो रहा है। आप लोगों ने क्या एक अटेंशन पूर्वक इसमें खासियत देखी है? जो तीन लोगों का भुगतान दिखाया गया है, क्या एक ही बार में किया गया है? इनका फर्स्ट फेज में दस हज़ार रुपया आया हुआ है, देखा होगा, अगर नहीं देखा है तो बैक करके आप देखिए कि इनका फर्स्ट फेज में तीनों लोगों का दस दस हज़ार रुपया करके आया है और उन्हीं लोगों का फिर से भुगतान दिया गया है, बाकी जो बचा हुआ भुगतान दिया गया है। तो ऐसी स्थिति में आप में से कितने लोगों का भुगतान फर्स्ट फेज में हुआ है, नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएं कि आप में से कितने लोगों का फर्स्ट फेज में दस हज़ार रुपया मिला है।
और आपका अगर एक भी रुपया नहीं मिला है, डेफिशिएंसी अभी तक दिखा रहा है आपके स्टेटस स्टेज में, तो स्टेटस स्टेज में जो डेफिशिएंसी है या मेंबरशिप को लेकर जो प्रॉब्लम्स है, तो पोर्टल से तो ऐसी जानकारी निकल कर आ रही है कि डेफिशिएंसी और मेंबरशिप को लेकर जो भी त्रुटियाँ दिखाई जा रही हैं, उन त्रुटियों में काफ़ी तेज़ी के साथ सुधार किया जा रहा है। यानी कि पोर्टल पर काफ़ी तेज़ी से इस समय बदलाव किया जा रहा है। आप टेंशन में मत रहें। हाँ, ये तो बात एक सत्य है कि पोर्टल के माध्यम से भुगतान हो रहा है, लेकिन सभी का भुगतान पॉसिबल नहीं है। केवल और केवल हम लोगों को एक लालच दिया जा रहा है, कुछ लोगों को मिलेगा तो फिर से सहारा का जो मामला है वो ठंडा हो जाएगा। लेकिन अगर देखा जाए तो भुगतान हम लोगों का पॉसिबल जब ही होगा जब सहारा के ब्रांच खुलेंगे, यानी कि काउंटर के माध्यम से भुगतान होगा, ऑफलाइन भुगतान होगा, तभी हम लोगों का भुगतान पॉसिबल हो पाएगा, अन्यथा किसी भी प्रकार से भुगतान पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो आप लोगों की क्या राय है कि भुगतान किस प्रकार से होना चाहिए, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। हालांकि पोर्टल से हो रहा है, अच्छी बात है, ऐसा नहीं है। अगर पोर्टल के माध्यम से पिछले एक वर्ष से हुआ होता भुगतान तो अभी तक जो है मामला काफ़ी सक्रिय हो जाता, लेकिन पोर्टल पर इतनी दुर्गति आ गई कि हम लोगों का भुगतान हो ही नहीं पाया। इधर से उधर तिड़ी झाम किया गया और भुगतान नहीं हो पाया। अब फिर से स्टार्ट किया गया है, देखते हैं क्या होता है। तो वीडियो को कहीं यहीं पर करते हैं एंड और मिलते हैं फिर नेक्स्ट नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, जय जवान जय किसान।